हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे। बालों को कलर करते समय चार बातों का रखें ध्यान, नहीं होगा कोई नुकसान। लड़के हो या लड़कियां, आजकल सभी लोग अपने बालों को कलर करने के लिए हेयर कलर्स का सहारा ले रहे हैं। बालों को डाई करना आजकल का ट्रेंड बन चुका है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि बालों पर हेयर कलर सेहत के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। आजकल लोग बालों को अलग-अलग कलर देने के लिए कई महंगे और केमिकल युक्त हेयर कलर का प्रयोग कर रहे हैं। यदि आप भी ढेरों पैसे खर्च करके अपने बालों को डाई करवाने के बारे में सोच रहे हैं तो डाई करवाने से पहले इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में अच्छे से जान लें। आज हम आपको बालों पर डाई करने के चार ऐसे साइड इफेक्ट्स के बारे में बताएंगे जिन्हें जानकर आप हैरान हो जाएंगे। बालों के टूटने की समस्या। डाई या हेयर कलर में अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। अमोनिया हेयर फाइबर को खोलकर बालों पर अपना काम करता है और अगर वहीं हम परमानेंट हेयर कलर का प्रयोग करते हैं तो उसमें भी अधिक मात्रा में अमोनिया का प्रयोग किया जाता है, जो बालों को काफ़ी कमज़ोर बना देता है और बालों में पाए जाने वाले प्राकृतिक प्रोटीन को छीन लेता है, जिस कारण बालों की किस्में खराब होने लगती हैं और बाल कमज़ोर होकर टूटने लगते हैं। बाल रूखे होने की समस्या। जब आप अपने बालों को कलर देने के लिए हेयर कलर या डाई का प्रयोग करते हैं तो उसमें उपस्थित अमोनिया आपके बालों की चमक को कम कर देता है, खासकर तब जब आप एक के बाद एक हेयर कलर करवा रहे हों। यदि आप ज़रूरत से ज़्यादा ही बालों को डाई करवा रहे हैं तो इससे स्कैल्प में रूसी की मात्रा बढ़ सकती है, जिससे बालों को माइग्रेट करने के लिए मॉइस्चराइज नहीं मिल पाता और बाल रूखे होने लगते हैं। एलर्जी की समस्या। कई केमिकल उत्पादों से बने हेयर कलर्स आपके लिए एलर्जी का कारण भी बन सकते हैं। डाई करवाने से खुजली, रूसी और आंखों के चारों ओर सूजन या जलन की समस्या पैदा हो सकती है। खासकर कम उम्र के लोग इन लक्षणों को अनदेखा ना करें। यदि आपकी स्किन ज़्यादा संवेदनशील है तो बालों को कलर या डाई करवाने से आपको बचना चाहिए। बालों के विकास में रुकावट। हेयर कलर में पाए जाने वाले केमिकल उत्पाद बालों के रोम को नुकसान पहुंचा सकते हैं, जिससे आपके बालों का बढ़ना काफ़ी मुश्किल हो जाता है और साथ ही बालों का तेजी से झड़ना या गंजापन जैसी समस्याएं शुरू हो जाती हैं। इसलिए बालों के लिए हेयर कलर का इस्तेमाल करने से बचें। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।